Hey viewers, welcome to our official YouTube channel Daily Jobs Update. आज हम आपके लिए एक नई गवर्नमेंट जॉब अपडेट लेके आए हैं, ठीक है। वीडियो शुरू करने से पहले अगर अभी तक आपने हमारा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है, काइंडली हमारा चैनल सब्सक्राइब करें, लाइक करें एंड शेयर करें। एंड अगर आपको हमारा WhatsApp Group ज्वाइन करना है, अगर आपकी कोई क्वेरी है, देन आप हमारा WhatsApp Group की लिंक जो है वो नीचे डिस्क्रिप्शन में पिन है, आप चाहो तो वहाँ से हमारा WhatsApp Group भी ज्वाइन कर सकते हो, ठीक है। चलिए अब हम बात करते हैं इस New Recruitment नोट्स के बारे में जो कि निकल के आई है फ्रॉम दिल्ली गवर्नमेंट। जैसे आप यहाँ पे देख सकते हो, Delhi subordinate service selection board. जैसे फॉर एग्जांपल हमारा यहाँ पे Jkssb का होता है, ठीक है, वैसे दिल्ली गवर्नमेंट का भी होता है, ठीक है। इसमें बेसिकली क्लास फोर टाइप्स की जो है पोस्ट निकली हैं, ठीक है। इस वीडियो में हम बात करेंगे कि इसमें कौन कौन सी पोस्ट है और उस पोस्ट के लिए क्या एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया होनी चाहिए, एज लिमिट, एजुकेशन क्वालिफिकेशन, वो हम इस वीडियो में आगे बात करते हैं, ठीक है। इससे पहले अगर आपको इस फॉर्म के लिए अप्लाई करना है या फिर किसी और फॉर्म के लिए अप्लाई करना है, जैसे Jkssb Supervisor का चल रहा है, SSC GD का चल रहा है, या और किसी सेंट्रल गवर्नमेंट या फिर स्टेट गवर्नमेंट का जो भी वैकेंसी निकलती है गवर्नमेंट जॉब, तो उसके लिए आप क्या करें, हमारा जो नीचे WhatsApp Group की लिंक है आप उस पर क्लिक करके हमारा WhatsApp Group ज्वाइन करें, ठीक है। फिर अगर आपको किसी भी फॉर्म के लिए अप्लाई करना हो तो आप एडमिन से कॉन्टैक्ट करें, वो आपका जो फॉर्म है वो ईजीली घर बैठे जो है फॉर्म फिल करेगा, ठीक है। चलिए अब हम बात करते हैं इस New Recruitment नोट्स के बारे में। बेसिकली आप यहाँ पे देख सकते हो, इन्होंने यहाँ पे मेंशन किया है Combined Examination 2024 for Lower Divisional Clerk, that is LDC, Junior Assistant Stenographer, Grade Second Stenographer, जिसमें हिंदी इंग्लिश दोनों आता है, Stenographer, Lower Division Clerk cum Typist, Stenographer, ठीक है। बेसिकली इसमें क्ला, क्लास फोर टाइप्स के जो हैं पोस्ट्स हैं, ठीक है। अगर हम बात करें इसमें आप कब से लेकर कब तक फॉर्म फिल कर सकते हो, देन आप यहाँ पे देख सकते हो, उन्होंने यहाँ पे मेंशन किया है opening date of application, that is आप नाइन्थ जनवरी 2024 से लेकर जो लास्ट डेट इसकी रखी गई है वो है यहाँ पे सेवन्थ फरवरी, ठीक है। दैट मीन्स कि आप नाइन्थ जनवरी से लेकर सेवन्थ फेब तक आप इसमें जो है अप्लाई कर सकते हो, ठीक है। तो इसमें आप कौन कौन सी पोस्ट है और उस पोस्ट के लिए क्या आपकी क्वालिफिकेशन मांगी गई है, एज लिमिट क्या होनी चाहिए, वो हम इस वीडियो में आगे बात करते हैं। आप यहाँ पे देख सकते हैं, उन्होंने यहाँ पे मेंशन किया है Delhi Subordinate Service Selection Board DSSB invites online applications from eligible candidates for recruitment to the post of Lower Divisional Clerk, Junior Assistant Stenographer, Grade Second Junior Assistant, जिसमें हिंदी इंग्लिश दोनों है, Lower Divisional Clerk cum Typist, Junior Stenographer, Stenographer and Assistant Grade, ठीक है। अब आप यहाँ पे देख सकते हो यहाँ पे किस पोस्ट पर कितनी वैकेंसी है, ठीक है। आप वो भी देख सकते हो किस कैटेगरी में इन्होंने कितनी वैकेंसी रखी है। फॉर एग्जांपल यहाँ पे यूआर के लिए यहाँ पे सेवन डबल एट वैकेंसीज है, ओबीसी के लिए फाइव हंड्रेड वैकेंसी, एससी के लिए आप देख सकते हो, ST total number of vacancies कितनी है वो आप यहाँ पे देख सकते हो। जो ये नोटिफिकेशन है इसको मैं ग्रुप में वहाँ पे शेयर कर दूंगा, आप फिर इजीली वहाँ पे चेक कर सकते हो, ठीक है। अगर हम आगे बात करें इसमें आपका यहाँ पे एज लिमिट क्या होनी चाहिए, ठीक है, हम वो भी देखते हैं यहाँ पे इन्होंने और क्या क्या मेंशन किया है।
चलिए हम देखते हैं यहाँ पे आप डिटेल्स वाइज यहाँ पे किस किस कैटेगरी में कितने वैकेंसीज है आप वो भी चेक कर सकते हो, ठीक है। एज लिमिट की अगर हम बात करें, इसमें आपकी जो एज रहने वाली है वो बेसिकली 18 टू 27 ईयर्स में रहने वाली है, ठीक है। एजुकेशन क्वालिफिकेशन की अगर हम बात करें, अगर आपने सिंपल किसी भी स्ट्रीम से अपना ट्वेल्थ पास किया है देन आप इसमें एलिजिबल हो। और सेकेंडली आपको यहाँ पे कंप्यूटर की बेसिक नॉलेज जो है होनी चाहिए, ठीक है। दैट मीन्स कि अगर आपने ट्वेल्थ पास किया है किसी भी स्ट्रीम से, किसी भी स्ट्रीम से, वेदर वो आर्ट्स से हो, मेडिकल से हो, कॉमर्स से हो, और आपको थोड़ी बहुत कंप्यूटर की नॉलेज है, देन आप इसमें एलिजिबल हो, आप इसमें अप्लाई कर सकते हो, ठीक है। बाकी आपकी इसमें पे स्केल क्या रहने वाली है आप वो भी चेक कर सकते हो। एंड डियर व्यूअर्स, अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया, काइंडली हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें एंड शेयर करें। एंड अगर आपको हमारा WhatsApp Group ज्वाइन करना है देन WhatsApp Group की लिंक जो है वो नीचे डिस्क्रिप्शन में पिन है, आप वहां से जाओ हमारा WhatsApp Group भी ज्वाइन कर सकते हो for daily government job related updates. So thank you everyone.